Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, UGC NET का Exam जो NTA द्वारा कंडक्ट करवाया गया था और वो 18 जून 24 को कंडक्ट हुआ था। इसके बाद में 19 जून 24 को शिक्षा मंत्रालय द्वारा NTA को ये निर्देशित किया गया कि इस Exam को रद्द किया जाता है, क्योंकि इसमें गड़बड़ियाँ पाई गई हैं और गड़बड़ियों के चलते इसको रद्द किया जाता है और इसकी सीबीआई जाँच करवाने का फैसला शिक्षा मंत्रालय ने लिया है। UGC NET की Exam जेआरएफ और पीएचडी के लिए कंडक्ट करवाई जाती है और ये अभी तक ऑनलाइन मोड में करवाई जाती रही थी। इस बार ही ऑफलाइन मोड में NTA द्वारा कंडक्ट करवाई गई थी। आइए एक बार दैनिक भास्कर का हम ये न्यूज आर्टिकल देख लेते हैं। इसमें ये क्लियरली लिखा है, एक दिन पहले हुआ UGC NET Exam रद्द, पेपर में गड़बड़ी के शक के चलते केंद्र का फैसला, जाँच सीबीआई को सौंपी। तो ये जाँच सीबीआई को सौंप दी गई है और इसमें भी NEET की तरह काफी गड़बड़ियाँ पाई गई थी। केंद्र सरकार ने 19 जून बुधवार को UGC NET की परीक्षा रद्द कर दी। यह परीक्षा एक दिन पहले 18 जून मंगलवार को हुई थी।
सुबह के छह बजे।
दो शिफ्ट में ओमार यानी पेन और पेपर मोड में आयोजित की गई थी। 19 जून को यूजीसी को परीक्षा के बारे में गृह मंत्रालय के Indian cyber crime coordinator coordination centre से परीक्षा में गड़बड़ी के इनपुट मिले थे। शिक्षा मंत्रालय ने कहा है कि प्रथम दृष्टया ये संकेत मिला है कि परीक्षा करवाने में ईमानदारी नहीं बरती गई। इसके बाद शिक्षा मंत्रालय ने परीक्षा प्रक्रिया को पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए इसे रद्द करने का आदेश NTA को दिया। अब नए सिरे से परीक्षा होगी, इसकी जानकारी अलग से शेयर की जाएगी। केंद्र ने जाँच के लिए मामला सीबीआई को सौंप दिया है। UGC NET Exam देश भर में यूजी यूनिवर्सिटी में PhD admission, junior research fellowship यानी जेआरएफ और असिस्टेंट प्रोफेसर के पद के लिए होता है। अब इसमें जो यूजीसी का नेट था वो 83 सब्जेक्ट्स में ये Exam हुई थी। Exam के एक ही दिन में दो शिफ्टों में हुआ था ये Exam. पहली शिफ्ट सुबह साढ़े नौ से साढ़े बारह तक थी और दूसरी शिफ्ट तीन बजे से छह बजे तक थी। यूबीसी यूजीसी के अध्यक्ष एम जगदीश कुमार ने बताया कि देश में 317 शहरों में परीक्षा हुई थी। ग्यारह लाख इक्कीस हजार से ज्यादा रजिस्टर्ड कैंडिडेट थे, जिसमें 81% उपस्थित हुए थे। इससे पहले UGC NET का Exam ऑनलाइन सीबीटी मोड पर हुआ करता था। इससे बदलाव किया है ताकि सभी सब्जेक्ट और सभी सेंटर Exam एक ही दिन में आयोजित किया जा सके। साथ ही साथ दूर दराज के सेंटर में भी Exam आयोजित हो सके। यहाँ ही होती है गड़बड़ी, क्योंकि जब ऑनलाइन मोड में हर साल Exam हुआ करती थी तो इस साल ऑफलाइन मोड में Exam क्यों कंडक्ट करवाया गया, इतने सेंटर क्यों बनाए गए? यहाँ आके NTA शक के घेरे में आ जाता है। इसी प्रकार से NEET में गड़बड़ी हुई थी, लेकिन NEET का मामला तो हाईलाइट तब हुआ जब Result आया था, और अब जब NEET का मामला उठ चुका है तो ये देखा गया है कि हो सकता है UGC NET का भी इस प्रकार से मामला उठा जाए, क्योंकि गड़बड़ियाँ तो इसमें हुई हैं। तो ये क्लियर हो चुका है कि NTA जो भी Exam कंडक्ट करवाता है उसमें गड़बड़ियाँ तो होती ही हैं, ये इससे क्लियर हो चुका है। और इसने जो शिक्षा मंत्रालय ने समय चलते ही इसको तो रद्द कर दिया है, लेकिन NEET की Exam को अभी काफी समय हो चुका है। फिर भी NTA बिल्कुल नहीं मान रहा है, इसका पूरा रवैया पिछले वाले तरीके से ही है। अभी इसने Exam कैंसिल का कोई नोटिस नहीं दिया है, इसने प्रेस रिलीज करके बता दिया है कि 18 जून को जो Exam हुआ था UGC NET का, वो बिल्कुल सही तरीके से हुआ है जिस प्रकार से इसने NEET में दावा किया था। इससे ये साफ जाहिर होता है कि जब UGC NET का इस प्रकार से Exam में गड़बड़ी हो सकती है तो NEET की Exam में तो गड़बड़ी हुई ही हुई है। इसमें तो सिर्फ ग्यारह लाख इक्कीस हजार कैंडिडेट रजिस्टर्ड हुए थे, जिसमें नौ लाख आठ हजार पांच सौ अस्सी ही कैंडिडेट थे। और इसमें सेंटर्स की बात करें इसमें तो इसके बारह सौ पांच सेंटर थे, जबकि NEET Exam में सैंतालीस सौ सेंटर थे। तो ये तो जब इनमें गड़बड़ी हो सकती है तो NEET में तो जरूर गड़बड़ी हुई है और उसकी गड़बड़ी तो हमारे सामने आ चुकी है। और इसने बिल्कुल क्लियर कर दिया है, इसने तो अपने तरफ से ये पल्ला झाड़ लिया है कि हमने तो सक्सेसफुल करवा दिया है UGC NET का Exam, जैसा कि इसने NEET के Exam के लिए बोला था। अब बात करें हम कि री NEET हो सकती है या नहीं हो सकती, तो मैंने कल के वीडियो में भी बताया था, इससे पहले के वीडियो में भी बताया है कि अभी ये बिल्कुल क्लियर नहीं है, री NEET हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ये 50-50 चांसेज हैं। हालाँकि 8 जुलाई को इसकी हियरिंग है, 8 जुलाई को अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला दे देता है तो री NEET भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। इससे पहले भी जिस प्रकार से ये UGC NET की Exam को रद्द किया है शिक्षा मंत्रालय द्वारा, इसी प्रकार से NEET की Exam को भी शिक्षा मंत्रालय द्वारा रद्द किया जा सकता है। पहले भी 8 जुलाई से पहले भी रद्द किया जा सकता है या फिर 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई हो सकती है। ये शिक्षा मंत्रालय के पास में बिल्कुल पावर है, जिस प्रकार से इसने UGC NET की Exam को रद्द किया है उसी प्रकार से NEET की Exam को भी रद्द कर सकता है। इसको दो वर्ड बोलने होते हैं कि NEET की Exam में धांधली हुई है, ये हमारे देखने में आया, इसलिए हम NEET की Exam को रद्द कर रहे हैं। ये दो वर्ड से ही पूरी की पूरी Exam रद्द हो सकती है। तो ये पहले भी हो सकता है 8 जुलाई से पहले, अगर शिक्षा मंत्रालय कुछ स्टेप ले तो। और अगर मामला 8 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में सुना जाता है तो सुना जाने के बाद में सुप्रीम कोर्ट जो डिसीज़न देगा वही लागू रहेगा। तो हो सकता है सुप्रीम कोर्ट री NEET का डिसीज़न भी दे दे, Counselling पर रोक भी लगा दे, या फिर और भी कोई ऐसा रास्ता निकाला जा सकता है जो बीच का रास्ता हो। तो अभी ये कहा नहीं जा सकता है कि री NEET होगा या नहीं होगा, ये तो समय ही बताएगा। मैंने कल के वीडियो में भी आप लोगों को बोला था कि अभी हर एक स्टूडेंट को स्टडी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि अगर री NEET हो गया तो ये स्टूडेंट लेट हो जाएँगे स्टडी स्टार्ट करने में। तो ये जानकारी थी री NEET के बारे में और UGC NEET की Exam, UGC NET की Exam के बारे में जो कैंसिल हो चुका है। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।